अभी जो मैं बताऊंगा ना इसका मैं सिर्फ ब्रीफ बताऊंगा क्योंकि ये फिनिश नहीं होगा, इसमें बहुत कुछ चीजें हैं वो मैं बताने वाला हूँ, सो डोंट वरी, ठीक है। इसमें भी और डिटेल से बताऊंगा। देखिए क्या है ब्रीफ में, हुएवर टेक्स और इंटाइस या इंटाइसेस जो पढ़ना पड़ी, whoever takes or entices any child or any person of unsound mind. क्या लिखा है? बड़ा क्लियर लिखा है। Whoever takes or entices any child, child उठा लिया, पकड़ लिया, या any person of unsound mind out of the keeping of the lawful guardian of such child or person of unsound mind without the consent of such guardian is said to kidnap such child or person from lawful guardianship. ये जो आप पढ़ेंगे या इसका जो आप मीनिंग निकाल रहे हैं या इसका जो आप इंटरप्रिटेशन करेंगे, यहां देखिए क्या लिखा है। ये सिर्फ ये जो प्रोविजन है ना क्लॉज नंबर बी या ये जो क्लॉज बी है, ये सिर्फ दो जगहों पर एप्लीकेबल हो रहा है, एक बच्चे के केस में और एक अनसाउंड माइंड के केस में। तो इतना तो अब आप और क्लियर हो गया होगा कि अब देखिए अनसाउंड माइंड कह रहे हैं, अनसाउंड माइंड 20 साल का लड़का भी अनसाउंड हो सकता है, यस और नो। 40 साल का आदमी भी अनसाउंड हो सकता है, 4 साल का बच्चा भी अनसाउंड हो सकता है, 10 साल की लड़की भी अनसाउंड हो सकती है, 22 साल की लड़की भी अनसाउंड। तो अनसाउंड माइंड अगर बोल दिया तो इसका मतलब age is not a relevant factor. Clear कर देना पहले, अगर आप किसी को अनसाउंड बोल रहे हैं तो भैया उसका पागलपन ही इतना है, उसके लिए एज से कोई मतलब नहीं, एज उसके लिए कुछ नहीं है, जीरो, सिर्फ एज क्या नंबर होगा उसके लिए। अब वो अनसाउंड है तो 70 साल का आदमी भी अनसाउंड हो सकता है, 7 साल का लड़का भी अनसाउंड हो सकता है, 17 साल की लड़की भी अनसाउंड हो सकती है। तो अनसाउंड माइंड के केस में एज का कुछ भी लेना देना नहीं है। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात, चाइल्ड, चाइल्ड के केस में आपको देखना पड़ेगा। चाइल्ड का मतलब होता है, यहां पर जो लिखा है इन्होंने डेफिनेशन पार्ट में, उसमें लिखते हैं अंडर 18 इयर्स ऑफ एज, यानी 18 साल से कम होना चाहिए, 18 ईयर्स से कम, उसको हम कहते हैं चाइल्ड। क्लियर? आप आगे थोड़ा आगे देख लीजिए, एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट थोड़ा और देख लेते हैं। The words lawful guardian in this clause include any person lawfully entrusted with the care or custody of such child or other person. So lawful guardian जो वर्ड है इस क्लॉज के अंदर दिया हुआ, इसका मतलब कुछ नहीं होता, सिंपल कहते हैं कोई भी पर्सन होगा, बट लॉफुली इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड का मतलब होता है सौंप देना या सौंपा गया था, ड्यूटी दी गई थी, सौंपना, सौंप देना। So lawfully entrusted with the care और custody of such child. So वैसे बच्चे या वैसे पर्सन का केयर और कस्टडी सौंपा गया था, तो जिस किसी पर्सन को सौंपा गया था वो पर्सन क्या होगा, लॉफुल गार्जियन कहलाएगा। एक्सेप्शन में आइए, एक्सेप्शन में क्या लिखा है, this clause does not extend to the act of any person who in good faith believes himself to be the father of an illegitimate child. देखिए बहुत दूर की सोच है, इतना हम लोग सोचते नहीं है, बहुत दूर की सोच है। क्या बोल रहा है, this clause does not extend to the act of, मतलब यानी कि जो क्लॉज नंबर बी है उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, क्लॉज नंबर बी की। ये कह रहा उन मामलों पर लागू नहीं होगा, उन एक्ट्स पर लागू नहीं होगा जहां की कोई एक आदमी अपने आप को बाप समझता हो, पिता समझता हो किसी नाजायज संतान की। तो नाजायज संतान के पिता समझ रहे। अच्छा, नाजायज संतान कैसे होगा, इलिजिटिमेट चाइल्ड कैसे होगा बताइए, इसको जरा समझते हैं क्या होगा। या who in good faith believe himself to be entitled to the lawful custody of such child, या गुड फेथ में जो खुद को इंटाइटल समझता है कि भैया वो मैं लॉफुल कस्टडी मेरे पास, मैं लॉफुल कस्टडी में मेरे बच्चा है, unless such act is committed for an immoral और अनलॉफुल पर्पस। बहुत दूर की सोच से लिखा गया है। अब मुझे आप लोग जरा ये बताइए जल्दी से, ये इलिजिटिमेट चाइल्ड का कॉन्सेप्ट क्या है? When a child can be called as an illegitimate child? बहुत सिंपल सी बात पूछ रहा हूं, इसको फिर किडनैपिंग के साथ कनेक्ट करेंगे। बताइए
Sir,
Who are not legally married, sir.
क्या madam?
Couple not ma- legally married, sir.
Couple not legally married, okay. चलिए एक आंसर आया कपल नॉट लीगली मैरिड। अब इसको इंटरप्रेट करना बहुत जरूरी है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, इसको मजाक में नहीं लेना, हल्के में नहीं लेना। क्या बोला मैडम, एक बार रिपीट करना, क्या बोला था आपने?
Couple not legally married, sir.
हाँ, कपल नॉट लीगली मैरिड, ठीक है, ओके। सो एक है और एक यहाँ है नॉट लीगली मैरिड, इनके बच्चे हो गए, जो बच्चा है वो क्या है, इलेजिटिमेट। और कोई आंसर इसके अलावा नॉट लीगली मैरिड?
सर
हाँ जी,
मतलब जिनका पिता पिता का मतलब पता नहीं है, जैसे सर रेप केस में होता है या पति संतान जैसे।
मतलब मैं एक हस्बैंड, ये वाइफ है, इसने किसी के साथ एडल्ट्री कर रखी और इसके जो बच्चा संतान है, सन या डॉटर व्हाटएवर चाइल्ड, इसके लिए मैं इलेजिटिमेट, यस और नो, हाँ या ना, ये कहना चाह रहे हैं?
जी सर। हाँ जी सर।
ओके, और, और कोई आंसर इलेजिटिमेट चाइल्ड का? एनीथिंग एल्स इसके अलावा? नॉट लीगली मैरिड,
तो जैसे रेप केस में होता है,
रेप केस में, ओके,
अगर कंसीव करता है तो उसका सब इस केस में हो सकता है।
रेप केस के बच्चे इलेजिटिमेट, नाजायज संतान, इलेजिटिमेट, ओके,
तब तक पिता का मतलब उनका नहीं मिलता, मतलब क्या बोले, अगर पिता का पता नहीं होता इसको नहीं होता।
ओके, जिसके पिता का पता नहीं है, ओके,
अगर लीगल डिक्लेरेशन मिलता है तो, तो एलिजिबल नहीं होगा।
ओके, मतलब मोटे तौर पे ये कहा जाए कि जिस बच्चे का बाप का नाम पता नहीं है वो नाजायज संतान, यही कहना चाह रहे हैं ना हम लोग, और तो कुछ नहीं कह रहे हैं।
हाँ जी सर।
या ये कह सकते हैं कि
लेकिन सर अब तो फादर का नाम जरूरी नहीं है बताना, मदर के नाम से हो जाता है, डिस्क्लोज करना जरूरी नहीं है।
हाँ वो आज का वो ट्रेडिशन है, हाँ वो नियम कानून, वो नियम अलग है, हम लोग यहाँ पनिशमेंट के पार्ट से देख रहे हैं, यहाँ हम लोग पनिशमेंट की बात कर रहे हैं, वो अलग बात है।
जी।
हम लोग यहाँ इस पनिशमेंट के पार्ट से क्या देख रहे हैं कि हम लोग को ये देखना होगा कि कोई भी आदमी, अगर मान लीजिए मैं वो पर्सन हूँ, मेरा किसी और लड़की के साथ रिलेशन है या किसी महिला के साथ रिलेशन है, उससे मेरा एक बच्चा है, तो वो बच्चा मेरे लिए इलेजिटिमेट सन होगा, ऐसा, क्योंकि मैंने उसके साथ कोई लीगल वेडेड मैरिज नहीं की, लीगली वेडेड, लीगली शादी नहीं की, लीगली मैरिज नहीं किया, तो जो वो बच्चा है वो, अब वही है ना कि मैं उस बच्चे के पास जाता हूँ नहीं जाता हूँ, that is different issue, but मैं उसको अपना नाम नहीं दे रहा हूँ तब। या ये भी हो सकता है कि वो मेरे साथ रहे बट मैं उसको ये नहीं कहूँगा कि मैं तुम्हारा बाप, तब भी ये सिचुएशन हो सकती है, ठीक है, I am not your father, but बहुत बार आपने देखा होगा, बहुत, बहुत बार क्या होता है ना, जो फीमेल पॉलिटिशियंस, नाम आप लोग समझदार हैं, देखिए बड़ी बड़ी पॉलिटिशियंस हैं, कोई कोई सीएम भी रह चुकी हैं, तो उनके खुद के बच्चे थे, उनको उन्होंने भतीजा बताया, किसी और का लड़का लड़की बताया, या अनाथालय से बोले कि उठा के लाए और उसको अडॉप्ट कर लिया, तो उनके, उनके खुद के बच्चे थे, उनको क्या कर लिया, अडॉप्ट कर लिया।
तो मा, सर मायावती को बहुत ऐसे कहते हैं, मायावती को बहुत ऐसे कहते हैं सर।
हाँ <laughs> जो भी है, तो बाकी लोग समझदार हैं तो उसमें नहीं बोलने की बात है। So now the situation here is कि भाई अगर एक आदमी किसी ना-, नाजायज बच्चे का पिता है और उसको अपनी कस्टडी में रख करके उसके साथ रह रहा है, तो उसको उसका लॉफुल गार्जियन माना जाएगा। This is the point. This clause does not extend to the act of any person who in good faith. लेकिन मुद्दा क्या है कि जो मैं कर रहा हूँ वो गुड फेथ में करता हूँ और मैं खुद को मानता हूँ कि I am the father of that illegitimate child, तब मैं कर रहा हूँ।
अगर मान लीजिए अगर मैं गुड फेथ में नहीं हूं और मैं कुछ ऐसा करता हूं, तब ये अपराध की श्रेणी में आएगा, यहां पर बी नंबर क्लॉज में। तो नटशेल में थोड़ा सा ब्रीफ में समझने के लिए क्या है हमारे पास, कहता है जो कोई, फिर से आइए जो कोई को सोचना आप लोग, अब मैंने एस्पेक्ट बता दिया, एकदम ओपनली बता दिया, जो कोई में एक माइनर भी हो सकता है, एक मेजर भी हो सकता है, एक आंख वाला भी हो सकता है, बिना आंख वाला हो सकता है, अपाहिज भी हो सकता है, एकदम स्वस्थ आदमी भी हो सकता है, लड़की हो सकती है, लड़का भी हो सकता है, ये देखना है आपको। तो क्या लड़कियां किडनैपिंग नहीं करती? करती हैं। महिलाएं बच्चा नहीं चुराती? चुराती हैं, ठीक है। सो हु एवर टेक्स और इंटाइसेस एनी चाइल्ड, तो जो कोई टेक ले जाता है या इंटाइस करता है, ये मैं बताऊंगा आगे क्या होता है मीनिंग इसका, किसी चाइल्ड को, किसी अनसाउंड माइंड के पर्सन को, और कहां से, out of the keeping of the lawful guardian. So lawful guardian के कीपिंग से आउट, यानी उससे बाहर लेके चला जाए, विदाउट कंसेंट, ऑब्वियसली उसके बिना कंसेंट के लेके चला जाता है, that is called kidnapping from lawful guardianship. उसको हम कहते हैं लॉफुल गार्जियनशिप से क्या करना, किडनैप कर लेना। ओके, तो असल में अगर मैं आपसे कहूं असली जो किडनैपिंग है वो यही है, असली किडनैपिंग यही है, because this clause defines the second type of kidnapping. इसको हम बोलते हैं किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप। और लिटरल मीनिंग, लिटरेचर वाला जो मीनिंग निकलता है ना, चाइल्ड स्टीलिंग, जो मैंने बताया ना, किड, किड का मतलब बताया ना, किड मतलब बच्चा, चाइल्ड, और नैप, नैप का मतलब स्टील, टू स्टील, तो चाइल्ड स्टीलिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो इसी में मिलेगा। ये सेक्शन सिर्फ उन्हीं लोगों के ऊपर लागू होगा जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चों के ऊपर ही लागू होगा, यानी माइनर के ऊपर लागू होगा और अनसाउंड माइंड के ऊपर लागू होगा। बच्चे का मतलब बच्चे, इसमें कोई मेल और फीमेल वाला चक्कर नहीं है, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, ये बात याद रखिएगा। अब एक क्वेश्चन आता है, छोटा सा बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन आता है। अगर मान लीजिए कोई लड़की है और वो इजी वर्च्यू है, इजी वर्च्यू समझते हैं, what is the meaning of easy virtue, anybody? थोड़ा टेक्निकल टर्म भी जानना चाहिए, नहीं तो एग्जाम में रखेगा तो क्या कहें।
इसी वर्ष जो वैसे वो करते हैं सर,
हम्म, बताइए इजी वर्च्यू का मतलब क्या होता है?
जो कॉल गर्ल टाइप या वो वैसे
ठीक है, तो ऐसी लड़कियां जो इस तरीके के पेशे में रहती हैं, प्रोस्टिट्यूशन का काम करती हैं, उनको हम लोग शॉर्ट में इजी वर्च्यू कहते हैं। ठीक है, तो मेरा क्वेश्चन बड़ा सीधा है, अगर कोई लड़की है और वो इजी वर्च्यू है, और वो चली गई किसी रीजन से अपने गार्जियन को छोड़ करके, without the consent of her parents, तो क्या यहाँ पर हम जो आदमी या जिस आदमी के साथ गई या जिस आदमी के पास, जिस आदमी के साथ मिली संदिग्ध अवस्था में, सो कॉल्ड, चूंकि वो इजी वर्चू है, तो संदिग्ध अवस्था में किसी के साथ मिली, तो क्या उस आदमी को हम किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप के लिए दोषी मान लेंगे? अब बताइए जल्दी।
नो सर,
क्यों सर?
क्योंकि सर वो लेके नहीं गया ना, वो खुद गई है सर, इसलिए।
लेके नहीं गया, खुद गई है, ठीक है। और कोई आंसर? हम्म,
कंसेंट भी था ना सर।
क्या
कंसेंट भी था।
कंसेंट था?
जी।
सर एज कितनी है सर?
माइनर है, बस इतना समझिए, सत्रह साल, साढ़े सोलह साल, सत्रह साल मान लीजिए।
सर माइनर को तो फिर अपराधी ठहरा जाएगा।
तो कहाँ माइनर के पीछे हम लोग पड़ गए? माइनर माइनर कहाँ लिखा है माइनर के अपराधी ठहराएंगे हम? मैं तो ये नहीं समझ पा रहा हूँ, अभी तक तो कहीं माइनर का टर्म नहीं आ रहा है। माइनर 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 हम लोग कर रहे हैं। चलिए ठीक है, मैं आपकी बात से सहमत हूँ,
सर जनरली एटीन है जी।
हाँ, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, बट यहाँ मुद्दा मेरा शुद्ध किडनैपिंग का है, किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप। और मेरा सवाल बहुत सीधा है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। एक इजी वर्च्यू लड़की है या प्रोस्टिट्यूट लड़की है, कॉल गर्ल है, वो अपनी गार्जियन के मर्जी के बिना, without the consent of the parents, किसी आदमी के साथ चली जाती है, किसी आदमी के साथ चली जाती है, तो क्या उस पर्सन को हम इसके लिए लाइबल ठहरा सकेंगे कि नहीं? किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप के अंदर दोषी बनाएंगे या नहीं?
नो सर,
क्यों?
सर अगर वो साथ जा रही है
वो तो
हम्म
तो सर करेंगे, अगर वो बंदा वहां अपने घर पे है और वो उसके पास आ रही है तो तब नहीं करेंगे सर। अगर वो घर से, घर के बाहर खड़ा है, वो अपनी मर्जी से जा रही है विदाउट, तो सर लेके गया है ना, तो तब तो सर उसको हम गिल्टी होल्ड करेंगे सर।
सर इजी वर्चू है, इजी वर्चू का मतलब कुछ तो मिलेगा उसको, बदले में पैसा मिले, गाड़ी मिले, घूमने को मिले, घर मिले, जो
सर ये तो प्रोफेशन हो गया सर।
सर वो तो चाहे प्रोफेशन हो या ना हो सर, इसमें ये एक कंसेप्ट आ गया ना सर कि विदाउट लॉफुल गार्जियन की सर कंसेंट से।
हाँ, तो अब यहाँ पर सजा मिलेगी कि नहीं मिलेगी मुझे? मैं मान लीजिए मैं ही हूँ, छोड़िए, मुझे मिलेगी?
जी सर मिलेगी, मिलेगी सर, मिलेगी सर।
क्यों, क्यों मिलेगी? अब कह रहे हैं मिलेगी, क्यों मिलेगी?
Sir without without consent sir. अगर सर वो अपने अपने वहाँ पे है सर, मान लो कहीं भी दूसरे प्लेस पे है या दो किलोमीटर दूर है लड़का, और वो अपनी मर्जी से वहाँ जाती है, तब नहीं मिलेगी सर।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर वो घर से बाहर खड़ा है, घर के बाहर, वो अपनी मर्जी से उसके साथ जाती है, तब सर विदाउट कंसेंट लेके जा रहा है तो तब मिलेगी।
तो कोई एक एक प्रैक्टिक, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, लेकिन एक प्रैक्टिकल सिचुएशन देखते हैं, बिल्कुल हार्डकोर प्रैक्टिकल। कोई लड़की मेरे पास पाँच किलोमीटर चल के क्यों आएगी? मेरे पास कोई लड़की पाँच किलोमीटर चल के क्यों आएगी, ये भी तो सोचिए। आप ही हैं, आपके पास कोई लड़की क्यों चल के आएगी, या मेरे पास कोई लड़की क्यों चल के आएगी, बताइए। मैंने उसको कोई लालच नहीं दिया, मैं पहले क्लियर कर दे रहा हूँ, मैंने कोई लालच नहीं दिया कि मैं तेरे साथ शादी करूँगा, मैं तेरे को नौकरी लगाऊँगा, मैं तेरे को हीरोइन बना के लाऊँगा, कुछ भी नहीं मैंने कहा। But still she is coming. उसकी अपनी नीड है। एज मैंने सत्रह साल बता दी है, अपनी भूख है, खुद से चल के आ रही है, खुद चल के आ रही है।
नीड है फ्री कंसेंट फ्री कंसेंट फ्री कंसेंट है सर।
भाई बच्चा, बच्चा है, देखिए बच्चा है, बच्चा को क्या है, दुकान के बाहर आप जैसे बच्चे को लेके जाइए, गुब्बारा कहीं बिक रहा है, बच्चा गुब्बारा देख के भागेगा, दौड़ के भागेगा, आगे पीछे कुछ नहीं सोचेगा, बच्चा बलून के पीछे भागता है।
इतनी अंडरस्टैंडिंग तो है सर उसको कि मैं क्या करने जा रहा हूँ।
सेम सिचुएशन यहाँ पर है। मान लीजिए वो चॉकलेट देख के भागता है, ये लड़की आदमी देख के भाग गई, मान लीजिए मुझे देख के भाग गई, तो मांग आ गई मेरे लिए चल के दो किलोमीटर। जैसे अभी मैंने बताया ना एग्जाम्पल, डिम्पल कपाड़िया और राजेश खन्ना। अब राजेश खन्ना डिम्पल कपाड़िया को शायद नहीं जानते होंगे, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, या कोई मुझे नहीं जानती है या आपको कोई नहीं जानती है, लेकिन आपका फेस देखिए, आपको मिल गई, उसको पता चल गया कि यहाँ रहते हैं, पहुँच गई मुँह उठा के <laughs> टेढ़ी भाषा में। तो अब क्या कर सकते हैं? तो आप जाएँगे कि नहीं जाएँगे जेल? हमें सजा मिलेगी कि नहीं मिलेगी?
No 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 sir, no sir,
नहीं सर चाहिए।
बताइए क्यों नहीं मिलेगी?
सजा नहीं मिलेगी सर उसमें।
रीजनिंग भी जाइए, बताइए मुझे।
सर वो टेकिंग अवे कोई है सर, वो खुद गई उसके पास।
देखिए जब मैं अभी ज़्यादा तो नहीं बताऊँगा, बस हिंट आंसर दे देता हूँ, सजा मिलेगी। इस पे भी बड़ा मज़ेदार मामला है। इसमें लॉ कहता है even a easy easy virtue girl, अगर कोई इजी वर्चू गर्ल भी है नेचर वाइज और वो बिना कंसेंट के, मैंने पहले बोला था without consent of the person parents, वो चली जाती है किसी आदमी के पास विदाउट कंसेंट, तो इसको कहा जाएगा किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप।
Kidnapping from lawful guardianship इसको माना जाएगा। अब सजा वाला पार्ट अलग है, वो बताएंगे उसमें, और इसमें जो सजा वाला बिंदु है वो भी बताएंगे। और जो आप लोग बता रहे हैं गलत नहीं कह रहे हैं, वो भी सही है अपनी जगह पर। उसमें वरदा राजन का केस है, आप लोग केस की कहानी बता रहे हो, वो मैं समझ रहा हूँ, मैं सब जान रहा हूँ थोड़ी थोड़ी बात, लेकिन इसमें भी मैं बताऊँ उसको सजा मिलेगी, ठीक है। तो आज इसको यहीं पर रखते हैं, कल इसको डील करेंगे। कल का मतलब जो भी नेक्स्ट सेशन बनता है, आई थिंक कल ही है, तो कल हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल से पूरा का पूरा। ओके, चलिए फिर, okay, thank you, thank you, good day.
जी sir, good day sir, good day sir.
नमस्ते सर।
नमस्ते, नमस्ते, ओके।